चले दोस्तों नए वीडियो में नए विलोग में मेरे आप लोग का स्वागत हैं आप लोग देख रहे हैं यह एक टावर जो अपने सम्रूद्धी एक्सप्रेस्वे के उपर से वो हाई बोल्टेज जो वायर जा रहा है उसको उपर करने के लिए यह लाया गया है फाउंडे का भी वीडियो आप लोग को दे दूंगा यह अभी आया है इसको फिटिंग जब करेंगे तो भी उसका भी वीडियो में आप लोग दिखाऊंगा साथ ट्रेलर से लोड होके आया है यह देखिए यह जो आप लोग टावर देख रहे हैं इससे भी उचा यह वायर इसका हो हो जाएगा तो समरुदी यह देख रहे है इधर वायर नीचे पड़ा है समरुदी अगर रेडी होगा तो भायर टच होने कड़ा रहे कोई भी हैवी वाहिकल जाएगा तो उपर से टच हो सकता है इसके लिए उसको और उपर करने के लिए यह लाये गया है और अभी एक- licensed फिटिंग जब चालो होगा कैसे होता है कैसे करते हैं कौन सक्रे आएगा उसका पूरा अपडेट मैं आप लोगो देता रहूँगा और यह देखें दोस्तों यह जो अपना प्यसी गडार है उस पे यह आप लोगो सोच रहे होंगे पेंट कर रहा है पेंट नहीं हो रहा है दोस्तों यह क्यूरिंग कंपाउंड एक प्रकार के कैमिकाल आता है अगर यह क्यूरिंग कंपाउंड लगाने देना चाहिए अगर क् का इस्टेंद वराबर आता है इसलिए यह क्यूरिंग कंपॉंड लगवाय जाता है यह वाइट कलर में भी आता है ब्लैक कलर में भी आता है हम लोग वाइट कलर में लगा रहे हैं क्योंकि अगर उपर रखेंगे तो थोड़ा देखने में और यह देखिए आप लोग को कंप्लेट हो गया थोड़ा बहुत काम बचा है अधा एगंटे का काम है उन लोग आने के हैं पहले ही पूरा कंप्लेट हो जाएगा वो लोग एक बज़े आता है साड़े बारा एक बज़े के करीबन आता है क्योंकि वो दो ही लोग पूरा इस्टक्चर का चेकिंग करते जिरो चैनल से चेकिंग करते हैं हम लोगा 23 किलियो मेटर आते आते हैं उन लोग अंदो पर एक बचाता है यह देखिए आज बहुत तेज धूब है क्लाइमेट बहुत गरम है यह देख यह पहाड़ी कितना अच्छा सीन दिख रहा है उपर से देखने से अच्छा लग रह है और उधर देखिए कटिंग चालू है उपर से रोड जाने वाला है इसलिए कटिंग चालू है थोड़ा बहुत दिखाई दे रहा होगा क्योंकि बहुत ज्यादा मैं दूर हूं लगभाग एक किलियो मेटर से दूर हूं यह पहाड़ी एरिया बहुत अच्छा लगता है लेकिन इधर इतना अच्छा दिख रहा है उतना अच्छा है नहीं क्योंकि इधर पूरा टाइगर जोन है और इधर सेर और भी रहते हैं लेकिन अभी काम चल रहा है वो लोग नाइट में कभी-कभी दिखाई दे देता है लेकिन वो लोग नहीं आता है अगर ज्यादा गर में पड़ता है तो पानी पीने के लिए उन लोग निकल सकता है अभी तक एक दो बार अभी तक जित और यह देखे रिटेनिंग वाल का इस्टील लगभा लगभा 70% बात के हो गया है 30% और काम बचा है यह भी एक दिन एक या दो दिन में complete हो जाएगा जब पूरा हो जाएग इसका भी वीडियो आप लोको मैं दिखाऊंगा तो चलिये अब्स लेपर ले चलते हैं देखें फाइनली क्लाइंट आ चुका है चेकिंग चालु है और अब देखते हैं क्या होता है कि प्र्ये देखिए कि वारा Hallo दाला के लिए मतलब हम 20-90 मिटर का स्लैब हो चुका है यह बहुत सालव मैट्रियाल अभी ऊपर छूटा हुआ है उसको नीचे अठा के रख देंगे तो तोड़ा अच्छा दिखेगा वो नीचे अठाएंगे पूरा स्लैब होने के बाद और करेजबरियर का काम बचेगा और और एक्सपेंशन जॉइंट का काम बचेगा यह बीच्पेंशन जॉइंट के लिए दोनों लेए था 300-300 mm छोड़ा गया है यहां पर एक्सपेंशन जॉइंट के लिए एक चैनल आता है प्रकार का उससे जॉइन किया जाता है बीच में गैप रहता है टी एम्म का वो जब वीडियो बना के दिखाऊंगा अभी मैं आप लोगों को थोड़ा वो स्लैब के उपर से ही लेके चलता हूँ उधर देखिए हाइवे का कितना काम हो गया है सब्क्रेट का लगभग लगभग पूरा काम खतम हो चुका है वो इस्टेक्चर के वज़ा से काम हो स्लो है और उप आदमी उतना नहीं थी ठंडा मौसम था और इसके लिए ये देखिए हाइवे का पूरा सब्क्रेट का काम हो चुका है हम लोगों का जैसे इस्टेक्चर चालो होगा इस्टेक्चर खतम होगा तुरंत ये लोग जीएसवी डियलसी और पीक्यूसी कर देंगे इधर रिटेन देख रहा है सब्क्रेट पूरा हो चुका है हमारे चैनल पर नए है तो सस्क्राइब करें और लाइक करें हमारे वीडियो को और कमेंट करके कुछ पताएं